हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक्त में चैनल अम्रिती फश्यमिला आज के वीडियो में हम लड्डू कॉपाल जी के लिए पगली बनाएंगे यह मैंने चार नंबर के काना के लिए बनाई हुई है एकदम सिंपल और आसान तरीके से आभी से अपने काना जी के लिए बना सकते है अगर आप और भी साइज में इसे बनाना चाहते हैं तो बेस की वीडियो अल्रेडी अप्लोड है चैनल पे तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्सम प्लाक्स में लिएगा मैंने सभी साइज के लिए इस तरह का बेस बनाना आपको बताया है पिछले साली तो आप ज़रूर आप चैनल को सब्स्राइब कर लें साथ में बेल आइकन प्रेस करके अल पे क्लिक कर लें जिसे मेरे आने वाले वीडियो से नोटिफिकेशन आपको मेलती रहे और अगर आपने मुझे भी तक इंस्टागाम पे फॉलो ने किया तो मुझे महाँ पर फॉलो करिए मेरा इंस् अब्सक्राइब से हमारा यह साड़े चार इंच है और यहां से मैंने इसे देखें 2.1 इंच रखाया दिखें दो इंच से एक पॉइंच हमारा अधिक है आप दो इंच भी लग सकती है इसके पीछे मैंने रैट कलर में फैब्रिक प्रेस करके चिपका दिया है हम क्या मोड़ेंगे यह एतने पैसे है डिर अधे से थोड़ासा एक तरह रखाए सा सा जाधा मोडेंगे और इस तरह से हमें नाखुल लगाना है यह अच्छे से और नाखुल लगाने के बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे इसे मोड़ा हुआ है वही तक हमें इसे इस तरह से कट करना है जहां तक मोरड रखा है वही तक करना है ऐसे छोटा-छोटा कट लगा लेना है इकदम शिम्पल और आसा तरीका है कोई दिक्कत नहीं होती है बहुत आसान इसे आप बना लेंगे इसे और बोखुत ही खूब स्वरा से आपकी ये पगड़ी बनके रैडी होगी कि यह दिखिए यह से हमने कर दिया है यहां पर हमने कट लगा दीया अब मैं क्या करणा है इसे如何 हैं से मोड़ा हुआ है उसक्ती थोड़ा सा नीचे से हम इसे कट करेंगे यह इस तरह से हमें राउंड सेब देगे हैं इस तरह से हिए रह्मा सा और देती है तो आक के सब आएगा यह कानल जी के हल्का सा और दे द्या है आई यहे दिखें यह ऐसे करके आगे है कि हम इस तरह से अब एक दूसरे के ऊपर चिपकरएंगे यहेसे कर के बहुती कुपदोर से हमारी पगडी बनेगी है यहां से कट करने के बाद आप इस तेरह से यह चार नंबर हो नजाजी है कानाजी को रखके और ऐसे मेजर भी कर सक यहां पर हाफ इंच आप चढ़ा के और इस तरह से नाप सकते हैं अगर आप देखेंगे तो यह देखिए दोनों सेट से इनकी आख पर यह अभी चढ़ रहा है थोड़ा-थोड़ा हमें क्या करना होगा जैसे हमने इसे डबल किया था वैसे हम डबल करेंगे और डबल करने के लिए इसे बार इसे हम और कंट करेंगे जिससे यह आख पे न चढ़े कान अजी के यह हमने कट कर लिया आप फिर से यहां से चेक कर सकते हैं यह ऐसे गरके एक दूर्सरे पर चढ़ा के और अब यह हमारे काना जी के आख पे बिलकु भी नहीं जड़ा आए रह रहे और यहां पर फेबी बॉंड का यूज़ कर सकते हैं और यहां फिर आप ग्लूगन का यूज़ कर सकते हैं तो मैंने यहां पर ग्लूगन ली हुई है गरम है मेरी मैं ग्लूगन का यूज़ कर लेती हूं आप एविबांट का भी यूज़ कर सकते हैं जिनके पास ग्लूगा नहीं है सेम काम करता है यह देखें यह इस तरह से यहां पर हम चिपकालेंगे इसे यह ऐसे करके लगबग हाप इसे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही मैंने एक दूसरे के उपर चड़ाया हुआ है इन्हें यहा साहरा ठंडा हो गया है इस तरह से कानर जी को एक बार ऐसे पहना के चrap लेंगे आप देखें लिए इकदम परकर है प्रफ्रेक्ट हा रहा है हमें अब क्या करना है इसके ऊपर वाला हिस्सा जो है वह चिपकाना है यह जो हमने कट किया हुआ है इसे इस तरह से इसे मोड लेंगे अंदर की साइड ऐसे करके यह हमने मोड दिया, मोड के आप इस तरह से ऐसे रख भी सकते हैं, और रखने के बाद अब हम यहाँ पे दो पेपर कट कर लेते हैं, ऐसे ही अपनी बुकरम ही दो गोल कट करते हैं, फिर हम इसे चिपकाएंगे यह देखिए, मैंने यहाँ पे यह बुकरम ली हुई है, हमें इसमेशे करने के बाद यहीं से हम अपना सरकल निकालेंगे बहुत बड़ा सरकल हमें नहीं चाहिए चोटा ही चाहिए तो यह इस तरह से हमें कट कर लेना है ये देखें ये कट हो गया है ये इतना बड़ा है अब ये circle नहीं है एनडा कार हो गया तो हम यह घंट करके अपना circle बना लेंगे ऐसा ही आपको random ही cut करना है ये इतना बड़ा है आप यहां से एक बार इसमें डाल कर सकते हैं कि यह आयेगा कि नहीं तो देखे परफेक्ट एकदम सेट हो जा रहा है इसमें यह देखें कि ते अच्छे से सेट हो गया है तो अभी हम इसे पहले निकाल लेते हैं और निकालने के बाद हम लगाएंगे इसमें ग्लू आप अब भी बॉंड भी लगा सकते हैं इसमें हमें अंदर थोड़ा से एक्स्ट्रा ग्लू आपको डालना होगा यह भी नहीं कि आप बहुत ज्यादा डाल दें फिर भी हलका सा एक्स्ट्रा ही आपको डालना होगा यह मै आप चेक करेंगे मेरे चैनल पर तो आपको मिल जाएगा आप चेक कर लिजेगा कि बिना ग्लुगन सिर्फ सुई राई की हल्प से कानाजी का मुट कैसे बनाएं बाई अम्रिती फेशन विला या डाल के चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा या बोल के भी अगर यह देखें इस तरह से मैंने मोड़ा और मोडने के बाद यहां से हम एक छोड़ा सा सर्कल और कट करेंगे यह हमने कट कर लिया और कट करने के बाद हम इसे उपर की साइट चिप काएंगे तो उपर की साइड चिपकाने से पहले ये देखें ये अंदर जो आपको हलका फुलका दिख रहा हो एक आख खुला उसमें इस तरह से पहले थोड़ा सा ग्लू अंदर अंदर से लगाएं और यह देखे मुझे यह इतना दिख रहा था और लगाने के बाद उपर से इस तऱ से गलू लगाएंगे और लगाने के बाद यह रेड़ वाली जो साइड है वो उपर की तरब से इस तरब से चिपता देंगे यह देखें यह बहुत ही इजली आप कर लेंगे बाहत बचाबー बचाके करेंगे बॉहत गरम होता है इस तरह से हो गया है अब क्या करेंगे है पैसे हैं किसी चीज पर एती हुरत पर टीज पर रहक और से दबादें तो मैं दबा देती हू around ऐसे टेबल पर करेंगे तो गंदी हो जाएगी च्योंकि इसमें से जब आप दबाएंगे तो ग्लू निकल के लगेगा यह देखिए यह मैंने दबा दिया यह देखिए यह हमारा रैडी हो गया है कुछ इस तरह का इसका लुका है अंदर से भी देखिए कापी अच्छी सी फ फोल करेंगे फिर हलका से चढ़ाते हुए इस तरह से फोल करेंगे और फिर दोनों को एक दूसरे को पर फोल करके या तो आप इस पर सिलाई मसीन से सिलाई लगा दे और या तो इस पर प्रस लगा दे मैंने प्रस लगा दिया है प्रस लगाने से थोड़ी सी फिनिशिंग चलिएाइन लगाते हैं, देखिए हम कि स्तर से लगाएंगे । चलिए बएस बिएसे लगाते हैं, आधके लेकिम इसंतरु one देने हैं इस लगाते हैं तो यहां से लगाएंगे और यही आदे तक लिखे के विभूआएेशी यहां पीछे लमा तो फेडन कि ही जब जब स्टार्ट करेंगे और यह पूरा यहां से लगाते हुए यहीं पर आना है तो चलिए मैं इतने दूर ऐसे ही डाउंड में लगाते हुए आपके सामने ही लगाऊंगे यह इस तरह से यह ग्लू लगाएंगे और पहले हम थोड़ी दूर लगाएंगे यह रहा यह इस यह यह पर राउंड से आपके सराण भी हुए परकों दो लगाएंगे पते हुए तो यह देखिए यह मेरा हम थोड़ी सोट घंद इनि मेह लिगाएंगे इस तरह से यहां पे ऐसे हम चिपकाएंगे और यह नहीं कि यहां नीचे से जाएंगे यहीं से हम पीछे की साइट से इस तरह से गुमा देंगे ऊपर यहां पर हमारा यह इस तरह से आ गया है यह पूरा हमारा यहां पर ऐसे राउंड बन गया है अब देखिए यहीं पर हमारा मिल गया है जहां से हमने स्टार्ट किया था तो हम अब क्या करेंगे यह देखिए इधर से हमारी स्ट्रिप नीचे जाएगी और इधर से हमारी स्ट् पrences अलीक आल गाया और यहाँ से हम ईहां आ आगे है है यह घं आप गिदम कहाओ आद दिया है Morris यहां नीचे पर से इसके नीची आएंगे ही स्ट्रिप में अगर थोड़ी सी भीक्त हो शुर। नहीं समझ आए हो मैं यह ज़तक है यहां से यह अब उपर आ जाएगी इधर यह इस साइड हमें इस तरह से लगाना है यहां पर फल का अलगा से चढ़ाते हुए लगाते हैं यह ऐसे करके जिससे गैप बिल्कुल भी ना दिखे और देखे यह इस साइड से हमारी उपर होते जा रही है इस तरह से यहां से यह उपर आ रही है इसका अच्छे से हमें सेप को अपने ध्यान देते हुए लगाना है बहुत ही कुपसुरोसी पगड़ी बनती है और बहुत इजी परिके से सीम चीज जैसे मैं करती हूँ आप नेट का फैब्रिक नहीं लेना चाहते हैं आपको थोड़ी भी दिख अपकत हो रही हो तो आप इसकी जगह पे रिबन ले सकते हैं हमारी जो शाटन रिबन आती है मार्केट में टिशू रिबन अगर आप लेके काम करेंगे तो बहुत जल्दी से जल जाता है तो उसके साथ आपको फैविक बॉंड का यूज करना पड़ेगा आप चाहें तो इ अगर आप बिंगन है तो भी आप इसे ट्राइ करें आप जरूर बना लेंगे और इस जन मास्क में पर आप बना सकते हैं अपने कानल जी के लिए बस आपको अपना हाथ थोड़ा बचा के काम करना होगा क्योंकि ग्लूगन जो है एक तम गरम होती है हाथ जल जाता है तो छ यह इस तरह से यह लास्ट इस्ट्रिप मेरी थोड़ी सी मुझे अनीवन लग रही है तो मैं इसे हलका सा सेट करूंगी यह मैंने सेट कर दिया अब यह इसके उपर से आ जाए किस तरह से यह देखें यहां पर आ गई यह ऐसे करके यह देखें यह हमारा पूरा कवर हो गया अब इतनी दूर का हिस्सा बचा हुआ है तो आप चाहें तो हमारी जो स्ट्रिप यह बची होई है इसी से आप इसे कवर कर सकते हैं तो चली हम इसे कवर कर लेते हैं पूरे को जिसे हमारा कहीं पे दिखेगा नहीं यह देखें यह स्ट्रिप जहां से आप इसे नहीं है यह सेंटर वाली जब हमारी रहे गई है तो यहां पर भी हम इसे लगा लेते हैं ग्लु को यह हमारा हो गया है कम्प्लीट एक बार इसे हम नीचे लेके आएंगे और यहां से इस तरह से हम इसे चिपका लेंगे बस हो गया आप देखें कितना इजीली हमारा यह बदगे रैडी हुआ है अब हमें सिर्फ इसे डेकोरेट करना है इधर से भी आपको प्रॉपर लेयर समझ में आ रहे होगी और इधर भी हमारी प्रॉपर लेयर आई हुई है यह हमारा हो गया है यह देखें इस तरह से आ गया है नीचे से मैंने एक्सरा जो था वो कट कर दिया यह रहे काना जी और इस तरह से इन्हें पिट आएगी जह कितने अच्छे से आ रहे है अब इसे थ्वार डेकॉरेट करते हैं ऐसं तरह से करिंगे करने कि लिए मैंने यह पर यह काबढ़़ी है ।र comment इस पर मोर पंख में यहां पर कागज पर कट नहीं कट कर लें नहीं इसे इतना बड़ा कागज इस बिस बेर आपको चाहिए उस सेप में आप अपने कागज पर मोर पंख को कटका सकते हैं तो यह देखे मैं इस तरह से किया पहुम क्या खरेंगे इसे यहां से थोगा सा मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद हम यहां पर अपना इस पर सेब बना लेंगे देखे इस तरह से यह ऐसे करके मैंने इस पर अपना सेब बना लिया है यह ऐसे करके यहां पर हम इसे हलका सा यह हमारा हो गया, इसे से हम इंसे कर देता है, इसे से हम इसे और इसे स्परेट कर देते हैं, यह देखें, बहुत खुबसुरत सी पगड़ी आपकी ही, और बहुत एज़ी तरीके से, यहां पे पुरा थिता यह करने के बाद आपनी Morepank को यह दिखें यहां पर आपको रखे और चिपका लेंगे यह दिखेंगे यह बहुत ही इसली चिपकड़ जाता है आप देखिए इस तरह की चार्ट आती है, आपको इसली मिल जाएगी मार्केट में, यह हम क्या करेंगे, यहाँ अपने फैदर पे लगाएंगे, किस तरह से लगाना है, यहाँ साइड से स्टार्ट करेंगे, यह देखिए, यह ग्लू के अलसे में लगाना है, यह मैंने i a steam ले लेती है यह इस तरह से दिखें यह घूम गई पुरी पुरा का पूरा अपना seat ले लेगी इस तरह से इतनी तुर में लगाई से सेब भी लगा लगो करें और आप呀 तो center में भी लगा सकते हैं को कि देखिए भी लगा लिए अब इसे साइट करते हैं और मैंने यहां पर दिखे यह फैब्रिक लिया है इसकी चोड़ाई मैंने 4 इंच रखी थी और लंबाई 10 इंच इसे इस तरह से डबल करके प्रेस कर लिया है फोल्डड हिसा हमारा इधर है और खुला हुआ हिसा हमारा इधर है हम क्या करेंगे इस पैसे पतली पतली सी प्लेट बनाएंगे यह इस तरह से बहुत चोड़ी नहीं बनाएंगे अगर आपसे चोड़ी बन रही है तो भी कोई बात नहीं है बट पतली अगर आप बना पा रह यहां बना लेना है पूरे फाबरिक से इस तरह से यह हमारी बन कहीं बनने के बाद हम अच्छ CC दबाएं गे और दबाने के बाद हम इसे खोल लेंगे अगर आपको थोड़ा बहुत इदर से कहीं लग रहा हो कि आपका सही से नहीं है तो आप उसे इस तरह से सेट कर सकते हैं बस इतना करने के बाद मैंने यहां पर यहां पर धागा लिया और धागी की हल्प से इसे बात लोंगे निचे से आप यहां पर सुई धागी की हल्प से ये अच्छा हैं ये भी तिक लिएक नीं है विलकुल खराब नहीं होगा आप अच्छे से इसे बाद रहते हैं ये ये खुलेगा नहीं हमारा बिलकुल भी और बातने के बाद यहां से कर Кठ से कॉछ सब्सक्रां रस सिस्री काकर हुआ है अपने कल्की मनों अटैच करेंगे यहां से ऐसे करके और अटैच कर देंगे तो चलिए चिपका दे कुएंगे सबसे पहले यहां पर हम ग्लू लगाएंगे और यह हिस्सा यह इस तरह से ऐसे हमें लगाना है थांद बचाके करें मैं फिर आपको कहूंगी मैं तो बहुत जलती हूं क्योंकि छोटे-चोटे बच्चे भी है चनल पर अब यह थोड़ा सा जब सुखेगा तो तुर्ण सा पकड़ लेगा यह बहुत गरम है यह देखें यह हमारा पकड़ डिया है यह देखें हम ने आप इसे चिपका दिया अब हम इसे यहां पर इस तरह से लगाएंगे तो चली लगा देते हैं थोड़ा सा ग्लू यहां थोड़ा सा यहां और थोड़ा सा यह बस इस तरह से यहां पर जब का लेंगे यहаться कर के आएगा देखें यहां पर यह लग गा अब हम क्या करेंगे यह जो हमने फ्रिल लगाई है इसे भी थोगा डेकुरेट करेंगे तो यहां से इस तरह से ऐसे ग्लू लगाना है और ग्लू लगाने के बाद हम देखें यह अपना चार्ट कट करके रखा हुआ है यहां इस तरह से इसे चिपका लेंगे यह से करके हम यहाँ इसे डिकोरेट करना है यह ऐसे आपको फ्रिल गिन के नहीं डिकोरेट करना है बस थोड़ी थोड़ी दूर पे लगा दे क्योंकि कहीं कहीं हमारी प्लेट पास पास होती है कहीं कहीं प्लेट हमारी दूर दूर होती है तो फ्रिल गिर्ण के अगर आप लगाएंगे तो आप कहीं पे पास हो जाएगा और कहीं पे दूर हो जाएगा तो ऐसे ही रेंडम आप इसे लगा दें इस पे आपको देखके इसकी दूरी जहां भी ठीक लग रही हो पहां लगा देखके मैं आप एक फ्रिल की छोड़ रही हूँ क्योंकि बहुत पास हो जाएगा अगर उस पे लगा दूँगी लगाना हमें इसे फ्रिल के उपर उपर ही है जो भी फ्रिल आएगी उसके उपर ही लगाएंगे बट इस तरह से रैंडम लगाएंगे हम इसे ये ऐसे करके एक ड़म इजी सा तरीका है गाईस बहुत ही खुब्सुरा सा आपका बनकी ये रड़ी होगा इस तरह के पकड़ी मैंने आपको पहले भी बनाना बताया हुआ है अगर आपने नहीं चेक गया हो वीडियो तो आप पुरानी मेरी पगड़ी की वीडियो चेक करेंगे तो उसमें जरूर आपको साइच चेंज करके मिलेगा ये माली चे मैं चार नमरे काना का बना रही हूँ तो उसमें जरूर किसी बड़े साइज ये चोटे साइस का ही होगा क्योंकि चार नमर में मैंने इस तरह की नहीं बनाई है पगड़ी ये हमने यहां पर चिपका दिया अब इसकी ये वाली जो साइड है यहां पर भी हम अपने ये चाटी चिपका देंगे डबल लाएं और यहां हम कुछ नग और स्टोन चिपका देंगे तो ये हमारा रैडी हो जाएगा तो पहले यहां पर चिपका लेती हूँ इसे हम सेंटर में ही लगाएंगे ये इस तरह से यहां पर यह लग गया और बस यहां पर हम कुछ नग और स्टोन लगा देंगे यहां पर देखे और ये आनना जी को पहना के भी की धिखा देती हूं बहुत बहुत ही पें अपो गोल सब्सक्राइब यार इस तरह से दिखें नहुं लोगा विर पें नहीं पर आ खाललेगा है अब बहुत ही कुपसूरत लग रहा है और बहुत ही मुझ है जो बनाना बता कि हूँ तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हम देगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए हरे तुष्णा रादे रादे